ऑल ऑफ यू आज का ये हमारा सब्जेक्ट है मैथ चैप्टर हमारा थ्री है। चैप्टर का नेम है राउंडिंग नंबर्स राउंडिंग नंबर्स क्या होता है? कि जैसे उसे नियर है मतलब उसके नियर सबसे ज़्यादा मतलब टेंस या हंड्रेड या थाउज़ेंड में कौन सा नंबर है या फिर जो है, यही हमारा राउंडिंग नंबर्स होता है। रूल क्या होता है? पहले हम number to the nearest ten का देखेंगे। मतलब टेन के नियरेस्ट हम कैसे उस नंबर को कर सकते हैं। To round a number to the nearest ten we look at the digit at ones place. If it is zero one two three and four we replace it by zero. If the digit at the ones place is five or more than five six seven eight nine we replace it by zero and increase the digit in the tens place by one. माना कि कि कोई नंबर है, यहाँ पे वन सिक्स थ्री है, ठीक है? तो आप फ़र्स्ट नंबर को देखोगे, यहाँ पे क्या है ये? थ्री है। थ्री है तो ये क्या है? फाइव से जो है कम है। तो यहाँ सिर्फ़ हम वंस वाले प्लेस को हम रिप्लेस करेंगे ज़ीरो से। तो ये क्या हो जाएगा हमारा? 160 हमारा टेंस में क्या नंबर आ जाएगा? 160 अब हम बी देखेंगे टू फोर फोर सेवन है। तो यहाँ हम वंस के प्लेस पे देखेंगे सेवन है, जो क्या है? फाइव से मोर है। फाइव या फिर जो फाइव से जो मोर होता है उसमें हम क्या करेंगे? वंस वाले प्लेस को हम ज़ीरो लिखेंगे और टेंस वाले प्लेस में हम वन ऐड कर देंगे। तो यहाँ क्या नंबर होगा हमारा? टू फोर फाइव ज़ीरो ये जो है हमारा नियरेस्ट टेन में नंबर आ जाएगा। ये आपको समझ में आ गया? यदि हम फाइव से नीचे होगा तो सिर्फ़ हम वंस वाले प्लेस को है ज़ीरो से रिप्लेस करेंगे। और अगर वह फाइव या फिर उससे जो ज़्यादा होगा तो जो है हम वंस वाले प्लेस को ज़ीरो से रिप्लेस करेंगे और टेंस वाले प्लेस में वन प्लस हम कर देंगे। नेक्स्ट है rounding a number to the nearest hundred. Hundred में देखेंगे हम, हंड्रेड में क्या होता है? हंड्रेड में हम वंस टेंस, वंस और टेंस को जो है हम माना जो है नंबर है zero one two three four five से कम है तो हम क्या करेंगे? वंस टेंस, टेंस वाले नंबर को देखेंगे कि जो वो ज़ीरो है, वन है या थ्री है या फोर है। यदि वो फाइव से कम है तो हंड्रेड वाले नंबर को हम ऐसे ही छोड़ देंगे और जो वंस और टेंस वाले नंबर को जो है हम ज़ीरो से रिप्लेस कर देंगे। और अगर वह जो है वंस और टेंस का टेंस का जो नंबर है वो फाइव या फिर उससे ज़्यादा है तो जो हम क्या करेंगे, वंस और टेंस के प्लेस को ज़ीरो से रिप्लेस करने के बाद हंड्रेड वाले नंबर को हम वन प्लस कर देंगे, उससे हमारा नियरेस्ट हंड्रेड नंबर फाइंड हो जाएगा। देखते हैं इसमें जैसे टू वन फोर फाइव है तो यहाँ पे वंस और टेंस देखेंगे, टेंस देखेंगे, हंड्रेड के टाइम में हम हम टेंस देखेंगे तो वंस टेंस, यहाँ टेंस कितना है फोर, ठीक है फाइव से कम है तो वंस और टेंस की जगह ज़ीरो आ जाएगा और ये तो यहाँ क्या होगा हमारा? ट्वेंटी वन हंड्रेड यहाँ वन सौ टेंस की जगह हम ज़ीरो ज़ीरो डाल देंगे बस। यहाँ फोर एट सेवन टू देखेंगे, वन टेंस हंड्रेड तो वन सौ टेंस टेंस देखेंगे हम, सेवन है। तो क्या ये फाइव से ज़्यादा है? तो क्या हम वन सौ टेंस की जगह ज़ीरो ज़ीरो लिखेंगे और एट में हम वन प्लस कर देंगे तो उसका नियरेस्ट हंड्रेड नंबर क्या होगा? तो फोर्टी नाइन हंड्रेड। अब नेक्स्ट देखेंगे हम। Rounding a number to the nearest thousand मतलब थाउज़ेंड वाला नंबर देखेंगे हम। अब थाउज़ेंड वाले नंबर में हम क्या करेंगे? हम हंड्रेड वाली प्लेस को देखेंगे कि वो zero one two three four है या फिर वो फाइव या फिर उससे ज़्यादा है। तो हंड्रेड वाली प्लेस को हम देखेंगे वन टेंस हंड्रेड तो यहाँ पे हंड्रेड वाली प्लेस पे क्या है हमारा? थ्री क्या है? थ्री तो ये क्या है? फाइव से कम है। तो यहाँ पे वंस टेंस हंड्रेड ये तीनों जो है ज़ीरो हो जाएगा। तो ये हमारा फोर थाउज़ेंड आंसर आ गया। अब हम यहाँ देखेंगे वन टेंस हंड्रेड हंड्रेड पे देखेंगे नाइन है। तो नाइन क्या है? ये जो है हमारा फाइव से ज़्यादा है। तो वन टेंस हंड्रेड की जगह हम ज़ीरो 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 लिखेंगे और टू में हम वन प्लस कर देंगे तो थ्री आ जाएगा। तो उसका नियरेस्ट थाउज़ेंड में क्या होगा तो थर्टीन थाउज़ेंड। आपको आ गया समझ में? अब हम एग्ज़ाम्पल ये क्वेश्चन देखेंगे। Think of rounding numbers to the nearest thousand, tell the numbers that could be rounded to fourteen thousand. मतलब फोर्टीन थाउज़ेंड में हम इसको कैसे चेंज कर सकते हैं वो देखेंगे। तो ये क्या थाउज़ेंड के थाउज़ेंड के उस पे है, तो या तो हम ये देखेंगे कि वह जो है थर्टीन की लाइन में फाइव हंड्रेड मतलब फाइव हो हंड्रेड के प्लेस पे या फिर उससे ज़्यादा हो तो हम उसे फोर्टीन थाउज़ेंड में चेंज कर सकते हैं, या फिर जो है वो फोर्टीन की वो हंड्रेड की प्लेस पे फोर्टीन थाउज़ेंड में फोर हो या फिर फोर हो या फिर ज़ीरो हो, ज़ीरो टू फोर हो तो हम उसे फोर्टीन थाउज़ेंड मतलब फोर्टीन थाउज़ेंड में कन्वर्ट कर सकते हैं। और थर्टीन की लाइन में वो फाइव हो या फिर जो है वो नाइन हो तो हम उसको फोर्टीन थाउज़ेंड में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब राउंडिंग ऑफ लार्ज नंबर्स, अब हम लार्ज नंबर्स के बारे में देखेंगे। लार्ज नंबर्स में भी वही रूल फॉलो होता है, बस इनको जो है थोड़ा करने का तरीका अलग होता है। जैसे माना इस नंबर को जो है नियरेस्ट टेन थाउज़ेंड बोला है, तो टेन थाउज़ेंड से हम एक कम देखेंगे तो थाउज़ेंड वाले नंबर को देखेंगे हम, वंस टेंस हंड्रेड थाउज़ेंड। तो यहाँ पे कितना है? एट है। एट क्या फाइव से ज़्यादा है, तो क्या होगा हमारा जो वंस टेंस हंड्रेड थाउज़ेंड मतलब इन सब की जगह ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा और सेवन में वन प्लस हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये फोर लैख एटी थाउजेंड। आपको ये देखना है वो फाइव से कम है या ज़्यादा है, तो यहाँ पे कितना होगा फोर लैख एटी थाउजेंड हमारा आंसर आ जाएगा। अब हम नेक्स्ट पेज पे चलेंगे।
अब क्या बोला है? Round off this numbers to nearest lakh. Lakh में देखना है तो हम क्या देखेंगे उसके? टेन थाउज़ेंड वाले डिजिट को देखेंगे। Ones tens hundred thousand ten thousand. तो टेन थाउज़ेंड वाली डिजिट पे क्या है? फोर है। क्या है? फोर। तो ये क्या? फाइव से जो है कम है। तो यहाँ पे वंस टेंस हंड्रेड थाउज़ेंड और टेन थाउज़ेंड की जगह जो है ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा। मतलब ज़ीरो से रिप्लेस कर देंगे और सेवन और सिक्स जो है वैसे ही रहेगा। तो इसका आंसर जो है हमें ये फाइंड हो जाएगा। अब हम इससे रिलेटेड Worksheet करेंगे। हमारी होमवर्क शीट थर्टी सिक्स है। डेट हमारी टू दिसंबर 2020, डे हमारा वेडनेसडे है। हमने जो चैप्टर थ्री राउंडिंग नंबर्स किए हैं उससे रिलेटेड ये हमारी Worksheet है। फर्स्ट क्वेश्चन है round off each of the following numbers to the nearest tens. Tens में देखना है तो आप क्या करोगे इसके लिए? वंस वाली प्लेस को देखोगे तो यहाँ पे क्या है? फाइव है। तो ये क्या? फाइव है। तो ये फाइव और उससे ज़्यादा नंबर्स जो होते हैं तो वंस वाली प्लेस पे ये ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पे वन ऐड हो जाएगा तो ये फोर्टी। तो वन फोर्टी जो है इसका आंसर होगा। तो वन फोर्टी इसका आंसर हो गया। अब डी देखेंगे हम, यहाँ पे ये नंबर है तो यहाँ पे हम वंस वाली प्लेस पे देखेंगे तो ये कितना है? एट है। तो ये, ये क्या होगा यहाँ पे? ये फाइव और उससे ज़्यादा है तो यहाँ पे वंस की प्लेस पे ज़ीरो, सेवन में वन प्लस हो जाएगा तो एट। तो इसका आंसर क्या होगा? Twelve thousand five hundred eighty. इसका आंसर ये होगा। नेक्स्ट पेज पे चलेंगे हम। Round this numbers to the nearest hundred. Hundred में चेंज करना है तो उसके लिए हम, हम टेंस वाली प्लेस को देखेंगे। वंस और टेंस, टेंस की प्लेस पे क्या है? सिक्स है। तो हम क्या करेंगे? फाइव से ज़्यादा है तो वंस और टेंस वाली प्लेस को हम ज़ीरो ज़ीरो कर देंगे और थ्री की थ्री में वन प्लस करेंगे तो कितना होगा? फोर। तो इसका आंसर क्या होगा? Ninety eight thousand four hundred इसका आंसर होगा। थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, मतलब round off each of the following numbers to the nearest thousand. आपको जो है थाउजेंड में चेंज करना है तो उसके लिए हम हंड्रेड वाली प्लेस को देखेंगे। किसको देखेंगे? हंड्रेड वाली। वन टेंस हंड्रेड, नाइन है यहाँ पे, तो क्या ये फाइव से ज़्यादा है? वन टेंस हंड्रेड की जगह ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा, सिक्स में वन प्लस हो जाएगा तो ये सेवन हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? Two lakh ninety seven thousand जो है इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Fourth question, think of rounding to the nearest ten, tell the numbers that could be rounded to. माना मतलब उनको इसमें क्वेश्चन में बोला है कि इनको जो है टेंस के जो हम ऐसा नंबर कोई सोचो कि जो है हम इसको नियरेस्ट टेन में है कन्वर्ट कर सकते हैं।
तो डी है 2060 को है नियरेस्ट टेन में कन्वर्ट करने के लिए हमें किस किस नंबर्स की ज़रूरत होगी? तो all the numbers from 2055 to 2064 can be rounded to 2060 मतलब जो 2055 से लेके 2064 तक जो है, हम उसको 2060 में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे six round each of the following to the nearest ten thousand ten thousand में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या देखेंगे? थाउज़ेंड वाली प्लेस देखेंगे। वंस टेंस हंड्रेड थाउज़ेंड तो थाउज़ेंड की जगह क्या है? तो नाइन है। क्या है हमारा? नाइन। तो क्या करेंगे हम? फाइव से ज़्यादा है तो वंस टेंस हंड्रेड थाउज़ेंड तो इन सब की जगह हम ज़ीरो ज़ीरो रिप्लेस कर देंगे और थ्री में हम वन प्लस करेंगे तो फोर होगा। तो इसका आंसर क्या होगा हमारा? फोर्टी थाउज़ेंड इसका आंसर क्या होगा? फोर्टी थाउज़ेंड नेक्स्ट पेज पे चलेंगे हम। सेवेंथ है। इसमें क्या बोला है? Think of rounding to the nearest thousand tell the number that could be rounded to मतलब इसमें बोला है कि हम ऐसे कौन से नंबर्स ले कि उनको टेन थाउज़ेंड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो क्वेश्चन सिक्सटी फाइव थाउज़ेंड है तो इसके लिए हमने क्या? Sixty five thousand four hundred fifty five to sixty five thousand four hundred ninety nine and sixty four thousand five hundred fifty fifty five to sixty four thousand nine hundred ninety nine को हम सिक्सटी फाइव थाउज़ेंड में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। मतलब ये नंबर्स क्या हम फोर मतलब ये क्या फोर तो मतलब फाइव से कम है तो यहाँ ज़ीरो ज़ीरो रिप्लेस हो जाएगा। ये भी फोर है तो ये भी ज़ीरो ज़ीरो रिप्लेस हो जाएगा। यहाँ क्या है? तो यहाँ पे भी जो है नाइन है, यहाँ फोर है तो यहाँ पे भी क्या होगा ये? ज़ीरो होगा तो ये सिक्सटी थाउज़ेंड में हमारा कन्वर्ट हो जाएगा। आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है round each of the following to the nearest lakh. आपको लैख में कन्वर्ट करना है, नियरेस्ट लैख में। तो आप क्या करोगे, इसके टेन थाउज़ेंड वाली प्लेस को देखोगे। मैं फ़र्स्ट क्वेश्चन लेती हूँ, ones tens hundred thousand ten thousand. Ten thousand की जगह क्या है, सिक्स। तो क्या करेंगे हम, ये फाइव से ज़्यादा है तो ones tens hundred thousand ten thousand, in ten thousand इन सब प्लेस को में हम ज़ीरो से रिप्लेस कर देंगे और थ्री में वन प्लस कर देंगे तो फोर आ जाएगा। तो इसका आंसर हमारा ये होगा। Next question, round the numbers this this and this as directed, complete the table. आपको क्या करना है, इन सबको rounded to nearest ten hundred thousand और टेन थाउज़ेंड में कन्वर्ट करना है। ये आप खुद करोगे। ये हमारी Worksheet यहीं कंप्लीट होती है। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.